हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं E24 और न्यूज़ चौबीस। मैं हूं नीतू कुमार और आज मैं बात करूंगी Mithun Chakraborty की। जी हां, Mithun Chakraborty जो हैं उनकी एक तस्वीर Social Media पे वायरल हो रही है जिसमें वो अस्पताल में लेटे हुए नजर आ रहे हैं। उस तस्वीर का सच उनके बेटे ने बताया है। एक्चुअली जब Social Media पे उनकी ये तस्वीर वायरल हुई तो उनके तमाम फैंस जो हैं परेशान हो गए कि आखिर मिथुन को हुआ क्या है, अस्पताल में वो क्यों लेटे हैं। तो उनके बेटे ने अब इस बात का खुलासा किया है कि वो तस्वीर जो है सचमुच सही है, कुछ कोई मॉर्फ की हुई तस्वीर नहीं है। और मिथुन जो है वाकई बेंगलुरु के एक अस्पताल में भर्ती हुए थे। वहाँ जो है उनके किडनी में एक स्टोन था जिसका ऑपरेशन किया गया है। मिथुन जो है अब अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके हैं और अपने घर पहुंच गए हैं और वो जो है डॉक्टरों ने उनको अभी बेड रेस्ट को कहा है। Mithun Chakraborty जो है Bollywood के बहुत जाने माने एक्टर रहे हैं। अस्सी के दशक में जो है कह सकते हो सुपरस्टार थे, बहुत सारी हिट फिल्में उन्होंने दी और उस दौर में जब अमिताभ बच्चन का जादू ढल रहा था तब Mithun Chakraborty जो है उस दौर में स्टार बनकर उभर रहे थे। Mithun Chakraborty के बारे में आपको बताएं कि उस दौर में एक और उनकी एक कहानी ये थी कि एक स्टंट मैन ने उनकी जान बचाई थी। वो स्टंट मैन थे Ajay Devgn के पिता वीरू देवगन। उन्नीस सौ छियासी की बात है कि मिथुन अपनी एक फिल्म के लिए जो है पचास फीट की ऊंचाई पे खड़े हुए थे। Mithun Chakraborty वहां ऊंचाई पे खड़े हुए थे और नीचे जो है कैमरा तैयार हो रहा था और फिर जो है Mithun Chakraborty को नीचे कूदना था गद्दे पे। इस पूरे मंजर को जो है पूरा जो है Ajay Devgn के पिता वीरू देवगन जो है बहुत ध्यान से देख रहे थे। तभी अचानक ऊंचाई पे खड़े Mithun Chakraborty का जो है बैलेंस बिगड़ा और फिर मिथुन जो है वहां से गिर पड़े, क्योंकि उस समय कोई ऐसी तैयारी नहीं हो रखी थी और उस समय अगर मिथुन गिरते तो सीधे जमीन पे गिरते और उनको बहुत तेज चोट लगती। जब वीरू देवगन को लगा कि मिथुन गिरने वाले हैं तो वो जो है दौड़कर वहां गए और उन्होंने जो है अपने मजबूत बाजुओं में उनको जो है लपक लिया और फिर इस तरह से जो है मिथुन जो है एकदम हक्के बक्के थे कि अचानक से वो कैसे ऊपर से गिर पड़े और बहुत सूझबूझ दिखाते हुए Ajay Devgn के पिता वीरू देवगन ने जो है उनको जमीन पर गिरने से बचा लिया। अगर मिथुन गिर गए होते तो बहुत बुरी तरह से जख्मी होते या फिर उनके साथ कोई बड़ा हादसा हो सकता था। आपको बताएं कि इस घटना के करीब तीन घंटे तक Mithun Chakraborty जो है बहुत सहमे हुए रहे। एक्चुअली उस दौरान जो है उसी दौरान हाल फिलहाल जो है स्मिता पाटिल का निधन हुआ था और इंडस्ट्री में कह सकते हैं एक अजीब सा माहौल था कि एक यंग एक्ट्रेस जो है गुजर गई। और ऐसे में जब मिथुन के साथ ये घटना हुई तो बिल्कुल सहम से गए और उन्होंने जो है थोड़ी देर बाद जो है बताया वीरू देवगन को कि अगर दादा आपने मुझे नहीं बचाया होता तो फिर मेरे मरने की भी खबर फैलती और इस घटना में मैं शायद बच नहीं पाता और स्मिता के बाद जो है मेरी खबर न्यूज़ में आती कि मैं नहीं रहा।
इसके बाद से जो है Mithun Chakraborty जो है Ajay Devgn के पिता वीरू देवगन की बहुत रिस्पेक्ट करने लगे। आपको बताएं कि वीरू देवगन ने बहुत सारी, करीब डेढ़ सौ से ज़्यादा फिल्मों के वो स्टंट डायरेक्टर रहे। सत्तर, अस्सी, नब्बे का जो तमाम है वो एक दौर था, उस दौर में सभी जितने भी बड़े एक्टर थे वो तमाम एक्टर्स जो हैं उनके गाइडेंस में जो है स्टंट किया करते थे। वीरू देवगन उनको स्टंट सिखाया करते थे और बड़ी बड़ी फिल्मों में जो है इस तरह से एक्शन हुआ करती थी और बहुत जाने माने सफल एक्शन डायरेक्टर वो रहे। वीरू देवगन का दो हज़ार उन्नीस में निधन हो गया था और उसके बाद ये कहानी सामने आई थी कि किस तरह से जो है उन्होंने Mithun Chakraborty की जान बचाई थी। Mithun Chakraborty की बात करें तो Mithun Chakraborty के बारे में जब ये खबर आई कि उनकी तबीयत ख़राब है, वो अस्पताल में भर्ती है, तो उनके तमाम फैंस जो हैं बहुत आ, कह सकते हैं कि दुखी हो गए, परेशान हो गए और उनके लिए जो है दुआ करने लगे कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए। Mithun Chakraborty अब इकहत्तर साल के हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा फिल्मों में नहीं देखते। उनकी पिछली फिल्म the Kashmir files आपने देखी होगी जिसमें उनके एक्टिंग की बहुत सराहना हुई। इसके अलावा आने वाले दिनों में एक बंगाली फिल्म में भी नजर आएंगे। हुनरबाज शो में जो है वो एक जज के तौर पर दिखे थे और वहाँ भी उन्होंने अपने अंदाज से जो है दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया था। Mithun Chakraborty जो है कह सकते हैं कि अस्सी के दशक में एक बहुत बड़े स्टार रहे। उन्होंने ऐसी फिल्में की, डिस्को डांसर के तौर पर मशहूर हुए और तमाम ऐसी फिल्में की जो हमेशा जो है उनके तमाम फैंस हमेशा उनको याद रखेंगे।